Dear students, welcome to GateSmashers आज की इस फीडियो में explain करने जा रहा हूँ SR latch using NAND gate which is one of the most important topic of digital electronics क्योंकि जब भी हम sequential circuit की बात करते हैं तो हमारी कहानी जो है वो कहा से start होती है latch से start होती है फिर हम लोग further flip-flops पे जाते हैं फिर उसके बद हम counters पे जाते हैं लेकिन जो latch है it is a building block, basic building block तो यहां से हम लोगों की कहानी जो है वो start हो रही है लास्ट वीडियो में मैं आपको latches की introduction जो है वो दे चुका हूँ तो फटा फट से बिना time waste की आपको start करते हैं तो यहां पे मैंने सबसे पहले आपको दिख रहा होगा क्या बना रखे है NAND gate यहां पे दो बना रखे है और NAND gate की सबसे बड़ी property सबसे important चीज आपको याद रखनी है क्योंकि उसे line के दम पे आप पूरा का पूरा design कर सकते हैं क्योंकि students की आदत है इवन मेरी भी आदत थी इसको cram करने की इसके truth table को cram करने की लेकिन guys कोई जरूरत नहीं है cram करने की क्योंकि जब हम competitive exam interviews में किसी अच्छे level पे जाते हैं तो वहाँ पे हमें इनकी basic understanding होनी बहुँ जरूरी है तो चलिए NAND gate की अगर हम बात करें तो NAND gate का truth table देखो अगर मेरी value जो है मेरी input 00011011 है ठीक है तो NAND gate क्या देता है NAND और उसके बाद not gate है तो यानि यह value क्या देगा 00 पे क्या देता है 1 देता है 1 देता है 1 देता है और 0 देता है तो यहाँ पे सबसे पहली important line जो मैं बोलना हूँ वो क्या है कि जब भी मेरी one of the input क्या होगी 0 होगी तो यह output में क्या देता है 1 देता है NAND gate की property क्या है कि जब भी मेरी one of the input क्या होगी 0 होगी जब भी मेरी दोनों में से कोई भी एक input कम से कम 1 जब भी दोनों input में से कम से कम एक input जब भी 0 होगी तो यह output में 1 ही देगा मलब आपको दूसरी input से कोई लेना दे रही नहीं है बस एक case है जब दोनों क्या होगी 1-1 ठीक है न So the point is कि one of the input is 0 दूसरी input को देखो ही मत्तर तुरंत output में क्या लगा दो one लगा दो ठीक है तो यहां से हमारी जो है वो कारी start हो रही है तो देखो अगर हम बात करें यहां पे इसके design की तो इसका design जो है वो इसी तरीके से ही आपको लेके चल ले है तो यहां पे मेरे पास जो है वो क्या है s, r मतलब यह मेरी input होगी s और यह r होगी output में हमारे पास क्या होता है एक q होता है और दूसरा क्या होता है q bar आप q n भी लिख सकते हो q और q bar आप यहां पे लिख सकते हो बेटर है कि आप n यहां पे use ना करो simple आप जो है q n प्लस 1 मतलब क्या next state next state यहाद है sequential circuit क्या होता है sequential circuit जिसके अंदर जो output होती है वो दो चीजों के उपर depend करती है एक तो मैं input में क्या value दे रहा हूं और दूसरी चीज किसके उपर depend करती है कि present में यह जिसको आप यह भी कह सकते हो कि past में अभी अभी मेरी already output क्या थी दोनों चीजों के उपर depend करती है तब जाके मेरी next state की output आती है ठीक है न इसलिए यहाँ पे हम लोग q और दूसरा q बार यहाँ पे लिख रहे है बलब अगर एक without compliment है तो दूसरी obviously complimented आएगी यह design जो है वो इसी तरीके से ही आपको याद रखना है अब अगर हम बात करें यहाँ पे तो चलिए start करते हैं यहाँ पे truth table से तो truth table में आप देखो 00, 01, 10, 11 कोई भी value जो है वो start कर सकते हो जनली हम लोग easy understanding के लिए start करते हैं 01 से अब 00 से भी start कर सकते हो ठीक है S में क्या दी 0 R में क्या दी 1 अब देखो ध्यान से वही जो value अभी आपको बताई थी कि one of the input is 0 then output is what 1, output क्या होगी यहाँ पे 1 होगी मेरे को दूसरी input अब आपके दिमाब में आएगा सर यहाँ पे तो एक और input भी तो जा रही है हाँ इस case में आप कह सकते हो कि सर इसमें तो देखना पड़ेगा क्यों क्योंकि one of the input is one अब दूसरी क्या है अब देखो अगर दूसरी 0 होई तो output में 1 आएगा अगर दूसरी 1 होई तो output में 0 ते यहाँ पे हम direct नहीं बोल सकते तो guys I hope कि यहाँ पे आप follow कर रहे हो कि 0 आया तो तुरंट इसने क्या दे दिया one दे दिया मतलब आपको यहाँ पे तुरंट जो है वो क्या मिल गया one यहाँ पे fix हो गया अब देखो यह one जो है वो as a feedback हम लोग तो क्या यह valid है क्या यह सही आ रही है तो देखो जी आपकी q की value 1 आ रही है तो उसका compil cinemat क्या होता है one का compil minist क्या हूता है zero होता है तो one का complement zero आ रहा है मतलब यह बिल्कुल properly काम कर रहा है तो यानि sr की value मतलब अगर में 0 one दे रहा हम तो मेरा यहाँ पे Q जो है मलब आप एक तरह से कह सकते हो कि जो मेरी output में आ रहा है that is what 1 clear output में क्या आ गया मेरा यहाँ पे 1 आ गया तो यह एक आपको step जो है वो इस तरीके से clear करना बहुत जरूरी है ताकि आप बार बार इंची जो को cram ना करो और flip-flop में जाएंगे जब आपको यह कहानी समझ भी आगी तो flip-flop आपको बिल्कुल ही easy लगेंगे then next अगर हम बात करें यहाँ पे next case में हमने क्या किया next case में हम लोग जो है यहाँ पे 1 0 यहाँ पे apply करते है चलो जी 1 यहाँ पे apply किया 0 यहाँ पे apply किया अब फिर आपके दिमाग में गंटी बजी होगी कि सर यहाँ तो नहीं हम बता सकते कि output में क्या आएगा लेकिन यहाँ पे जिरूर बता सकते है यहाँ पे क्यों बता सकते है यहाँ पे अगर 1 of the input is 0 तो output में क्या आएगा 1 आएगा मलब इस जगा पे feedback में चाहे 0 है चाहे 1 है कोई फरक नहीं पड़ता output में मेरा क्या आएगा 1 ही आएगा ठीक है अब यह 1 obviously यहाँ पे ऐसे feedback जा रहा है तो 1 1 के case में आपको अब पता लग गया कि यह obviously answer जो है वो इसका क्या आएगा 0 ही आएगा क्योंकि land gate 1 1 पे क्या देता है 0 अब देखो जी क्योंकि value अगर 0 है तो इसका compliment क्या होगा 1 होगा तो यह valid है यह सही output दे रहा है तो यानि 1 0 के case में मेरी यहाँ पे value क्या आ गई 0 आ गई ठीक है next rate मेरी क्या आ गई 0 आ गई अब देखो जी next rate अगर हम बात करें या next value की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम लोग जो है वो next case लेके चलते है और next case क्या है मेरा next case है 1 1 ठीक है तो next case 1 1 मतला यहाँ पे 1 दिया यहाँ पे 1 दिया दियान से देखना यहाँ पे दोनों जगा 1 1 दिया अब देखो जी दोनों जगा 1 1 दिया अब आपके दिमाग में आएगा sir अब आप कैसे find load करोगी या तो एक जगा पे 0 लगा और फिर 1 लगा के देखो सारे case लगा के देख लो हाँ आपको बिल्कुल ऐसे ही करना है आपको मैं एक general तरीके से समझाता हूँ देखो यहाँ पर 1 1 है अब देखो यह मेरे को पता ही यह क्या है Q बार है यहाँ पर मतलब जो भी value जा रही है वो actual में जा तो Q बार ही रही है Q बार ही यहाँ पर input जा रही है चाहे वो 0 रही है general में अगर आप देखो general format में तो यह cube आ रही तो यहाँ पे जा रही है और यहाँ पे देखो Q ही तो यहाँ पे आ रही है चाहें Q की value 0 है यह one है बट A तो actual में क्या रही है Q ही रही है न तो यहीं एक तरह से इस वाले latch में one और q bar जा रहा है तो output में क्या आएगा 1.q bar का whole bar ने इंडिगेट पते ही आपको क्या आता है dot और फिर उसके उपर क्या लगा दो तो यहनी इसको अगर हम solve करें यह 1 का बार हो जाएगा 1 का बार plus q का बार-बार मतलब एक क्या हो गया यह आपका जो है वो 0 हो गया plus यहाँ पे q हो गया मतलब आपकी output में क्या आएगा q आएगा आपकी output में क्या आया q आया तो यहाँ से आपको एक easy understanding बता रहा हूँ कि देखो हम actual में कर क्या रहे है यह क्यूं कर रहे है यह मेरी actual में output क्या थी यहां पे क्यू और अब क्या रही है क्यू आ रही है यहां पे क्यू बार थी और अब क्या रही है क्यू बार ही आ रही है तो यहां से समझ रहे हो क्या चीज बताना चाहरा हूँ मैं बता रहा हूँ कि जो भी मेरी पहले output आ रही थी अब भी वही चीज मेरी as it is आ रही है जो पहले थी अब भी वही चीज मेरी आ रही है यानि इसको हम क्या बोलते हैं, hold state हम लोग इसको बोलते है यानि जो भी पहले value थी output में उसको ही hold करके रखेगा वही सेम देगा, नहीं समझ भी आया, तो एक बार आपा value भी डाल के देख लेते हैं, let's say, हम यहाँ पे value जो है, वो डाल के देख लो, ताकि आपको और ज्यादा clarity बन जाए, आप ले लो, देखो, यहाँ पे obviously q bar आ रहा है, यहाँ पे q bar आ रहा है, आप value ले लो, कि सर ऐसे करते हैं, यहाँ पे हम 0 दे देते हैं, यहाँ पे 1 दे देते हैं, ठीक है न, क्यूंकि अगर यहाँ पे q bar आ रहा है, यह at present hold की हुई है, latch के अंदर एक bit जो है वो already hold है, तो यह मैंने hold की हुई है, अब देखो one zero के case में output क्या दे रहा है, one दे रहा है, और यह आपका one one के case में output क्या दे रहा है, zero दे रहा है, तो देखो जी, q bar की value क्या आई, zero आई, और हमने क्या दी थी पहले, zero ही तो दी थी, q की value क्या आई, one आई, और हमने क्या दी थी, one ही तो दी थी, यानि जो पहले थी, वही मेरी output आ रही है, आप इसको प्रूफ कर सकते हूँ, ऐसी अगर आप इसको one ले लो, इसको zero ले लो, बात एक ही है, मलब हमने यहाँ पर क्या लिया, q bar को one ले लिया, और q को हमने क्या ले लिया, zero ले लिया, ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम value टेले, one one के case में क्या आएगा, one one के case में output क्या देगा, zero देगा, तो logic q की value zero ली थी, और zero ही आगी, पहले zero थी, अब भी very next में zero आगी, ऐसी यहाँ पर obviously क्या लोगे, यहाँ पर q bar की value, देखो one zero के case में क्या देगा one zero के case में one देगा, तो यहनी q bar की value उनने one ही दी थी, और output में one ही आ गई, यहनी यह क्या कर रहा है, hold कर रहा है, और उसी चीज़ को हम इस तरीके से proof भी कर सकते हैं, ठीक है, तो चलो जी, last case हमारे पास जो है, that is zero zero, ठीक है, अब zero zero की अगर हम बात करें, तो लो जी, यह उ one, zero अगर एक input है, तो output one आती है, दूसरी input से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन यहाँ पे तो कुछ गड़बड हो गई, q की value one आ रही है, और q bar की value one आ रही है, मसलों compliment हुआ ही नहीं, यहाँ पे तो यह design के अंदर कोई problem आ गई, design जो actual में बनाया था, उससे और corresponding यह काम न ही कर रहा, तो यहली इसको हम बोलते है, invalid state, क्या बोलते हैं जी, invalid state, अब मैं आपको बताता हूँ कि क्यों नहीं हमने 0-0 से start किया था, क्यूंकि 0-0 से start करते हैं, तो पहली ही output आपकी invalid आती, फिर आप ही कहते है, यह क्या, पहली value में 0 invalid आ गया, समझ में नहीं आ रहा, तो इसलिए पहले हमने normal case चले, और फिर last में आपको 0-0 वाला चला के दिखाया, अब आपकी मर्जी, आपको कहानी समझ में आगी, अब आप जैसे मर्जी चला के देख लो, SR latch जो है, कैसे बनाते है, using NAND gate, अब आपको पूरे point जो है, वो clear हो चुके, तो next में हम लोग इसको further discuss करेंगे using flip-flop, ठीक है, तो मतलब NAND gate, जो था हमारा SR latch के तुरो, हमने SR latch मनाया था, इसी को further extend करेंगे flip-flops में, thank you.